हाँ जी, क्या हाल है सबके? गुड मॉर्निंग, सुप्रभात, जय हिंद। गुड मॉर्निंग है सबको। जल्दी से लाइक और शेयर कर दीजिए and we are starting our today session. फटाफट फटाफट मैं एक बार एक बार जल्दी से मैं शेयर कर देता हूं हर जगह, उसके बाद आप भी शेयर कर दीजिए। Good morning. So boys and girls, how's the josh? अरे बोला लो जी, हमने डाल दिया है कम फास्ट। ये हो गया जी, इधर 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 इधर। हम्म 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 current affair with Sumit sir, serious with Sumit sir. बस जी, let's start the session. Are we good to go? Are we good to go? चलो एक बार ये लैग कर रहा है, मैं इसको बस एक सेकंड में बफर करा देता हूं and we are starting the session. एक बार लैग कर रहा है, बफर करा देता हूं मैं। चलो मेरे हिसाब से अब ये सही होना चाहिए। सो, जल्दी से फटाक से आज के हम डेली Current Affairs कर लेते हैं। जिस बच्चे को ना पता हो, कोई बच्चा नया आया हो तो जी welcome to the channel. I am Sumit Kumar, your current affairs mentor. Basically अगर आप किसी भी कर, किसी भी Competitive Exam की तैयारी कर रहे हैं तो ये क्लास आपके लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। तो आप भी अपने भाइयों बहनों को, मित्र, महिला मित्र, पुरुष मित्र, सबको शेयर कर दीजिए सो that उनको भी करंट अफेयर के फायदे मिल सके। सबसे पहले तो कल का होमवर्क हम करेंगे। मैंने होमवर्क दिया था यूएई कैपिटल एंड करेंसी। भाई साहब यूएई कैपिटल एंड करेंसी बहुत बच्चों ने, मैक्सिमम बच्चों ने सबमिट करा अपना होमवर्क इन कमेंट सेक्शन। बहुत अच्छा लगता है जब आप लोग ऐसे काम करते हो, बहुत ही बढ़िया। Thank you so much कि आप इतना साथ साथ कोऑपरेट करते हुए काम करते हो। Abu Dhabi and dirham, P five countries यानी परमानेंट फाइव कंट्रीज जो कि यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल की है, इसका नाम भी बहुत बच्चों ने एकदम सही सबमिट करा बच्चे कमेंट सेक्शन में। नाम है America, Russia, China, UK and France, United Nation Security Council. बहुत ही बेहतरीन। आज हम स्टार्ट करते हैं बच्चे आज के Current Affairs. पुतिन, मैक्रोन। अब पहली बात तो आपको पुतिन तो मेरे हिसाब से पता ही है, अगर ना पता किसी को, जो मैक्रोन है वो बच्चे फ्रांस के प्रेसिडेंट है, पूरा नाम इमेल मैक्रोन, ठीक है। अब ये दोनों काम कर रहे हैं कि किसी तरीके से यूक्रेन वाला जो मुद्दा चल रहा है, जिसको मैं ऑलरेडी दो तीन बार कवर कर चुका हूं अपने सुबह वाले Current Affairs में, उस पर किस तरह से सीज फायर यानी पीस मेंटेन हो जाए। इसके साथ साथ जो रशिया के मामले चल रहे हैं, रशिया की बेलारूस में एक्सरसाइज चल रही है, वहां पे लगभग तीस हजार ट्रूप्स रशिया के ऑलरेडी मौजूद है on name of drill exercise, मतलब कि वहां पे ड्रिल मतलब एक्सरसाइज प्रैक्टिस चल रही है, समझ रहे मेरी बात। तो वो सब चलते हुए अब तीस हजार जब सैनिक सीधा सीधा वहां पे मौजूद है तो रशिया कभी भी उसको यूज कर सकता है to invade Ukraine. Try to understand the situation from the maps. या आप, या आपको मैप से क्लियर हो पाएगा कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं कि अल्टीमेटली यूक्रेन, बेलारूस, फ्रांस, इन सब का लिंक क्या है। देखो जितनी भी यूरोपियन कंट्रीज आपको मिल रही है, यूरोपियन कंट्रीज का सीधा सीधा मामला है, आपको पता है कि रशिया अगेंस्ट नाटो, ठीक है। मैं आपको दिखाता हूं यूक्रेन मैप, मैप पूरा अगर मुझे मैप्स पे दिखा देता हूं मैं एक बार ना, मैप से दिखाता हूं तो तब आपको चीजें क्लियर हो पाएंगे। देखो चाचा जी, यहां आपको दिख रहा है बच्चे, यूक्रेन दिख रहा है, दिस इज रशिया, बेलारूस, मतलब आप are you understanding the situation? अगर रशिया को इस पे अटैक करना है तो एक साइड तो ये हो जाएगी और एक साइड अगर इसके ट्रूप्स यहाँ पे मौजूद है तो ये हो जाएगी, समझ रहे हो। ये जितने भी जर्मनी, फ्रांस, ये कोऑर्डिनेट करना चाह रहे हैं, ये पूरे यूरोप में ओवरऑल शांति मेंटेन करने के लिए सारी कोऑर्डिनेशन चाह रहे हैं, इसलिए ये लोग इतने ज्यादा घुसे हुए हैं। ऑल्सो किसी तरह से भी रशिया ये नहीं चाहता कि यूक्रेन को मतलब नाटो का मेंबर बनाया जाए। अब जो बात हो रही है सीज फायर की, तो उसमें रशिया यही बात आप देख लेना रख देगा कि भाई साहब यूक्रेन को नाटो का मेंबर नहीं बनाओगे वरना तो दिक्कत हो जाएगी। बात आप समझ रहे हो, समझ रहे हो? तो ऐसे ही सीज फायर होगी, जानबूझ के पूरा पूरा मुद्दा इसलिए इसलिए ज्यादा से उठाया जा रहा है कि अब वो बोलेगा सीधा सीधा अगर आप नाटो का मेंबर बनाओगे तो यहाँ पे सीज फायर एग्रीमेंट नहीं होगा, ऐसे जैसे टेंशन आज चल रही है ऐसे चलती रहेगी, वर्ल्ड वॉर थ्री सिचुएशन बनी रहेगी। और ये मतलब ये ये मेरी वो है, ये मेरी वो है कि शायद मतलब अल्टीमेटली रशिया इस चीज के लिए कर रहा है, हो सकता है मैं गलत हूं, लेकिन ओवरऑल जियोपॉलिटिकल सिचुएशन समझने की कोशिश करो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट और क्रिटिकल स्टेज पे आज के टाइम पे सिचुएशन चल रही है।
हमने पहले भी इस चीज को कवर करा है तो मेरे हिसाब से ठीक है। अच्छा मेरी बात सुनो, जब भी कोई कंट्री न्यूज में आए हमेशा एक काम करा करो, गूगल मैप पे खोला करो और गूगल मैप पे फटाक से फटाक से अपने, कहाँ गई, अच्छा इसमें ऐसा होगा ही नहीं, फटाक से गूगल मैप पे उसको लोकेट करा करो और उसके आसपास की कंट्रीज को लोकेट करा करो। ये धीरे धीरे प्रैक्टिस इतनी इंटरेस्टिंग बन जाएगी, आपको बहुत ज्यादा हेल्प करेगी करंट अफेयर में, ठीक है। और अगर ज्यादा ही तत्पर हो, ज्यादा ही भावुक हो, तो एक और काम कर लिया करो, उस उस कंट्री की करेंसी, कैपिटल, ये सब भी देख लिया करो। और ज्यादा भावुक हो तो उस कंट्री की पूरी की पूरी फिजिकल डायमेंशन देख लिया करो कि कौन सी माउंटेन अवेलेबल है वहां पे, कौन सी रिवर है बहुत ही फेमस, समझ रहे हो, ये सब देख लिया करो। ऐसे करते करते जब आप इस प्रैक्टिस को over a period of time पांच छह महीने तक कर लेंगे, थोड़े टाइम बाद you will be the expert, ठीक है। तो ये मेरी सजेशन है, कोई करना चाहे तो बस इसको बार बार रोज रोज क्या नया समझाए, because वही चल रहा है। जब तक अब यहाँ पे लड़ाई नहीं हो जाएगी जब तक हमारे पास कुछ नया नहीं आएगा। <laughs> ठीक है, चलो, नहीं मैं लड़ाई नहीं करना चाह रहा हूँ। हाँ तो बता रहा था, तो इन सबको आप अपने मैप पे लोकेट कर सकते हैं। जो जो मैंने बातें बताई, currency, capital, physical boundation, physical सब चीजें, वो आप भी देख सकते हैं। आज जो हमारा बहुत इंपॉर्टेंट मुद्दा है, स्टैटिक पोर्शन से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, उस बात उसको समझने की कोशिश करो। केरला ने बोला है कि भाई साहब गवर्नर की पोस्ट ही हट जानी चाहिए। आप सबको पता है कि हमारा संविधान एज पर आर्टिकल 160, वैसे मैंने लिखा हुआ पूरा पूरा, तो इसे बताऊंगा, पहले एक बार ये बात बताता हूं। यहां पे इन्होंने ये बोला, प्लस में एक वेस्ट बंगाल असेंबली में भी गवर्नर एंड सीएम के बीच में थोड़ी बहुत दिक्कत हुई, because उन्होंने एक रिपोर्ट थी उसको वापस कर दिया, बोला कि इसमें सारे काउंसिल मिनिस्टर के साइन नहीं है, इसमें सिर्फ और सिर्फ चीफ मिनिस्टर के साइन है। तो अल्टीमेटली जो टसल देखने को मिल रही है between governor and state assembly, वो बहुत ज्यादा बढ़ रही है। आप समझने की कोशिश करो कि गवर्नर का रोल क्या होता है। तो अगर हम अपने संविधान में आ जाए तो आर्टिकल 153 से 162 तक बात करता है गवर्नर की, उसकी पावर की, ये सब बातें। क्या आप मुझे थोड़ी सी बातों का जवाब दो, क्या गवर्नर आपको बनना है तो क्या आपको इलेक्शन लड़ना पड़ेगा? जल्दी बताओ, जल्दी बताओ बच्चे। जितने बच्चे बात कर रहे हैं क्रैश कोर्स की, मैराथन की, सब होगा। दो तारीख से अनअकैडमी में क्रैश कोर्स आ रहा है, मैं उसको बता दूंगा उसके बारे में। मैराथन भी मार्च से आ रही है आपके लिए Current Affairs की, उसके बारे में बता दूंगा। सुनो मेरी बात, देखो जी, गवर्नर बेसिकली एक लिंक होता है between union government and state government. कहीं से भी ये नहीं होता कि जो गवर्नर है, मतलब एटलीस्ट कॉन्स्टिट्यूशनली ये नहीं होता कि जो गवर्नर है वो यूनियन का बंदा है, मतलब कि यूनियन गवर्नमेंट का बंदा है, ऐसा नहीं है। मतलब ये एक लिंक है। Try to understand the situation. जिस तरीके से जो प्रेसिडेंट है काम करता है हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट में, पार्लियामेंट होती है, प्रेसिडेंट होता है, वैसे ही in the same manner state में लेजिस्लेटिव असेंबली होती है एंड गवर्नर होता है। जितने भी काम होते हैं, सारे के सारे काम जो करे जाते हैं वो on the name of governor करे जाते हैं, उसी के हस्ताक्षर फाइनली मतलब मान्य होते हैं। अगर अगर लेकिन वो बात अलग है कि जितने भी काउंसिल ऑफ मिनिस्टर है that is headed by CM, उससे वो बाउंड होता है, उनके डिसीजन से बाउंड होता है, लेकिन फिर भी कुछ कुछ ऐसी पावर्स है जहां पे अपनी पावर्स का यूज करते हुए वो अगेंस्ट जा सकता है जो स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली है उसके। ये केसेस होते ही रहते हैं, होते ही रहते हैं। पहले एक बात को समझने की कोशिश करना कि देखो इसकी लेजिस्लेटिव पावर्स क्या है। वैसे तो पावर्स बहुत सारी है, लेकिन लेजिस्लेटिव पावर एक बार समझो कि क्या है लेजिस्लेटिव पावर। लेजिस्लेटिव पावर ये है कि he can prorogue the state assembly and dissolve the state assemblies. भाई देखो, जब भी कोई सेशन खत्म हो रहा है तो उसको बोल सकता है कि भाई सब खत्म हो गया सेशन, अब जाओ अपने घर जाओ। दूसरा, अगर कोई असेंबली मतलब अप टू the वो नहीं है, मतलब कि जैसे सपोज करो पंजाब की बात करें 117 सीट्स है, अगर किसी असेंबली की 59 सीट्स, मतलब किसी पॉलिटिकल पार्टी की 59 सीट्स नहीं आ रही है तो वो डिसॉल्व कर सकता है, फिर अल्टीमेटली आफ्टर टाइम री इलेक्शन भी होंगे, ठीक है। या फिर या फिर पांच साल का टेन्योर हो गया है तब भी वो असेंबली को डिसॉल्व कर, कर सकता है, बोल सकता है खत्म, टाटा बाय बाय, ठीक है। एक तो ये इसकी पावर है। इसके अलावा जब भी स्टेट लेजिस्लेचर मतलब का सेशन होगा, हर साल पहले सेशन को ही विल एड्रेस, हर साल पहले सेशन को ही विल एड्रेस. इसके अलावा जो एमएलसी हैं बच्चे, मेंबर ऑफ लेजिस्लेटिव काउंसिल, जो कि आज के टाइम पे सिर्फ छह स्टेट्स में है, जिसको मैंने तीन दिन पहले आपको होमवर्क में दिया था कि कौन कौन सी छह स्टेट्स हैं, तो बच्चे उसमें वो जैसे प्रेसिडेंट 12 मेंबर अपॉइंट करते हैं राज्यसभा में, इन द सेम मैनर वो टोटल वन सिक्स ऑफ सीट्स पे बंदों को अपॉइंट कर सकता है literature, science, art, cooperative movement या सोशल सर्विस से। तो आप समझ रहे हो, पावर तो है ना बंदे की, बंदे की चलती तो है ना, ठीक है। इसके अलावा कोई बिल अगर इंट्रोड्यूस करा गया है और स्टेट लेजिस्लेचर ने पास कर दिया है तो फाइनली जाएगा किसके पास, गवर्नर के पास। और गवर्नर या तो उस पर साइन कर सकता है या साइन नहीं कर सकता है, रोक सकता है या उसको वापस लौटा सकता है। और जो चौथी और मोस्ट इंपॉर्टेंट पावर है, ये बोल सकता है मुझे तो कुछ समझ में नहीं आ रहा है, मैं तो पापा जी से पूछ के बताऊंगा, तो वो प्रेसिडेंट के पास भेज सकता है। और प्रेसिडेंट के पास यहाँ पे पावर है कि उसके पास बाउंडेशन नहीं है कि उसको इतने टाइम में ये बिल लौटाना ही लौटाना है, ठीक है। तो इस तरीके से काफी बार इन चीजों का यूज करके गवर्नर जो है परेशान कर सकता है स्टेट लेजिस्लेटिव असेंबली को। इसी वजह से इन्हीं सब कारणों के चलते हुए हमेशा क्लैशेस होते ही रहते हैं। एंड अल्टीमेटली केरला गवर्नमेंट ने तो ये कह दिया कि भाई साहब ये जो गवर्नर की पोस्ट है यही खत्म हो जानी चाहिए। अगर बाई चांस खत्म नहीं कर रहे हो तो जो गवर्नर है वो अपॉइंट स्टेट गवर्नमेंट से पूछ के होना चाहिए, बिना स्टेट गवर्नमेंट की कंसिडरेशन के गवर्नर अपॉइंट नहीं होना चाहिए। जब आप गवर्नर को इतनी पावर दे रहे हो तो कम से कम स्टेट के लोगों की कुछ आवाज तो दो उसको। यानी कि आज के टाइम पे गवर्नर का जो अपॉइंटमेंट होता है वो किस तरीके से होता है बता देता हूं। अगर आपको गवर्नर बनना है तो आपको दो कंडीशन होनी चाहिए, मतलब देखो वैसे तो और भी चार पांच कंडीशन है, लेकिन मोटा मोटा समझा देता हूं कि आपकी अगर 35 साल की उम्र है बच्चे, और आप प्रेसिडेंट की नज़र में बहुत ही अच्छे आदमी हो तो आप गवर्नर बन सकते हो। नॉर्मली गवर्नर का जो टाइम पीरियड कितना होता है, नॉर्मली गवर्नमेंट का टाइम पीरियड पाँच साल का होता है, लेकिन अगर कहीं ऑप्शन में आए till the pleasure of president तो आंसर वही होगा, यानी प्रेसिडेंट जब चाहे आपको गवर्नर बना सकता है, जब चाहे आपको हटा सकता है। तो कुल मिला के कोई डायरेक्ट या इनडायरेक्ट इलेक्शन नहीं है, सीधा सीधा प्रेसिडेंट अपॉइंट करता है। अब ये लोग कह रहे हैं कि भाई ये प्रोसेस नहीं होनी चाहिए, सीधा प्रेसिडेंट की अपॉइंटमेंट नहीं होनी चाहिए, लोगों की कुछ उसमें आवाज होनी चाहिए, किसी टाइप का इलेक्शन होना चाहिए, या फिर एटलीस्ट स्टेट गवर्नमेंट से कंसल्ट होना चाहिए, या फिर स्टेट गवर्नमेंट गवर्नमेंट से कंसल्ट होना चाहिए। ये सारी बातें बोली है कि ये ये जो ये जो पोस्ट है ना, ये मतलब नहीं है उस लायक कि आपको इस तरीके से अल्टीमेटली ये क्लैश क्रिएट करती है between state government and governor. तब उन्होंने बोला कि भाई इस पोस्ट को ही हटा दो। तो अल्टीमेटली आप समझ रहे हो कि हमारे संविधान से कितने इंपॉर्टेंट पोस्ट को हटाने की बात हो रही है, तो आपकी जिम्मेदारी बनती है कि जितने भी गवर्नर से रिलेटेड आर्टिकल्स हैं उसको इस बार के लिए आप बहुत ही अच्छे तरीके से पढ़े। इसके अलावा जो भी गवर्नर न्यूज में आए आपको उस गवर्नर का नाम पता होना चाहिए। नॉर्मली हर गवर्नर के नाम आपको याद नहीं होने चाहिए, लेकिन अगर कोई गवर्नर न्यूज में है, जैसे कि केरला के गवर्नर आज के टाइम पे आरिफ मोहम्मद खान है, तो बच्चे आपको इनका नाम पता होना चाहिए। जल्दी बोलो, जल्दी बोलो, क्या आपको चीजें समझ में आ रही है? क्या मामलो एकदम ओपी है? इसके अलावा मैं आपसे एक क्वेश्चन और एक ओपिनियन भी लेना चाहूंगा। आपको क्या लगता है कि गवर्नर की पोस्ट होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए? कुछ बातें मैंने आपको बताई कि what exactly governor का काम क्या है। इसके अलावा कुछ चीजें आपको पता भी होना चाहिए कि भाई मतलब पता भी होती है कि गवर्नर एक्चुअली क्या करता है। तो what do you think? थोड़ा सा क्वेश्चन हाई लेवल का है, मतलब मुझे नहीं लगता कि एसएसबी में पूछेगा, लेकिन अगर कोई बच्चा अच्छे जैसे जैसे सीएपीएफ टाइप के एग्जाम की तैयारी कर रहा है या यूपीएससी सिविल सर्विस एग्जाम की तैयारी कर रहा है तो जरूर उससे पूछा जा सकता है इस लेवल का सवाल। तो पूरी एनालिसिस होनी चाहिए कि एक्चुअली गवर्नर का काम क्या है, किस तरीके से वो करता है, अगर गवर्नर नहीं रहेगा तो काम किस तरीके से होना चाहिए। मतलब ओवरऑल एक ओपिनियन मैं आपका जानना चाहूंगा, अगर आप देना चाहें तो जरूर आप कमेंट सेक्शन में इस ओपिनियन को शेयर कीजिए, जितनी भी आपकी नॉलेज है उसके हिसाब से शेयर कीजिए। उस और अच्छा एक बात और करा करो, जो बच्चा कमेंट सेक्शन में आंसर देता है ओपिनियन वाले क्वेश्चन में, तो वो दूसरे के ओपिनियन भी एक बार थोड़ा सा मतलब जानने की कोशिश करा करो कि भाई मेरा ओपिनियन तो ये है लेकिन बाकी लोग क्या कह रहे हैं, तो दूसरों के कमेंट्स भी पढ़ा करो। ओपिनियन वाले इन पर्टिकुलर ओपिनियन वाले क्वेश्चन में दूसरे बच्चों के कमेंट्स भी पढ़ा करो ताकि ओवरऑल दूसरों को ओपिनियन भी जानने को मिले। इससे होगा क्या, अगर कभी ये क्वेश्चन आपके जीडी में या डिबेट में आता है तो आप क्या कर पाओगे, मतलब मतलब जीडी में लेक्चरेट में आता है तो आप क्या कर पाओगे, आपके जो ओपिनियन है वो तो है, किसी और का कुछ अच्छा पॉइंट आपको मिल गया है उसको भी ऐड करके आप एक अच्छा मतलब ओवरऑल एक अच्छा कॉन्सेप्ट, एक अच्छा आंसर दे पाओगे, ठीक है। तो ये जरूर करा करो। तो मेरे हिसाब से गवर्नर के बारे में इतना बहुत है, और कितनी फुटेज दे हम, इतनी दे दी है बहुत है। मैं इससे सिर्फ आपसे आपका एक क्वेश्चन कराना चाहता हूं जो कि बहुत बार पेपर में पूछा जा चुका है और जब जब इलेक्शन में आता है तब तब। इस बार किसने वोट दिया जल्दी बताओ। जो मेरे हिसाब से बच्चा CDS की, AFCAT की, SSC सीजीएल की तैयारी कर रहा होगा उसने अभी वोट दिया होगा, अगर, अगर उनके स्टेट में इलेक्शन हुए होंगे तो। तो जब वो वोट देने जाएगा तो बच्चे एक मशीन होती है और उस मशीन पे आप जब बटन दबाते हो तो वो बच्चे आपकी वोट रजिस्टर हो जाती है। लेकिन उसके साथ साथ पिछली बार से ही एक और सिस्टम लाया गया है, that is known as VVPAT system. तो आप बटन दबाते हो, साइड में उसकी एक मशीन रखी होती है, ठीक है। उससे क्या होता है, जिस जिस पॉलिटिकल पार्टी का आपने बटन दबाया है उस पॉलिटिकल पार्टी का सिंबल वहां पे आता है, एक पर्ची आती है और पर्ची कट के उस बॉक्स में गिर जाती है। तो अल्टीमेटली जितने जितने बटन दब, दबते रहते हैं तो जिस जिस भी पॉलिटिकल पार्टी का वो मतलब बटन दबा है उसके अकॉर्डिंग पर्चा कट कट के उस बॉक्स में डलती रहती है और वो सील बॉक्स होता है। कभी बाई चांस कोई दिक्कत आ जाए, मैं बोलूं कि मेरी कॉन्स्टिट्यूएंसी से जो ज़्यादा वोट्स है वो बीजेपी को मिली है, लेकिन कोई उस पर क्वेश्चन कर दे कि नहीं बीजेपी को नहीं मिल सकती है, तो उस केस में वेरीफाई करा जा सकता है उस पर्टिकुलर पेटी को खोल के कि इसमें से कितनी पर्चियां बीजेपी की थी और कितनी पर्चियां जो है कांग्रेस की थी या फिर आपकी थी या किसी की भी थी। Are you understanding? तो ये जो सिस्टम है पिछली बार से इंट्रोड्यूस करा गया था और हब हर इलेक्शन में यूज करा जाता है। This is known as VVPAT system. इसकी फुल फॉर्म आपको पता होना चाहिए, voter verified paper audit trail, voter verified paper audit trail. इसके अलावा ईवीएम की फुल फॉर्म भी पता होनी चाहिए आपको, इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन। ये छोटी छोटी ऐसी बातें हैं कि आपसे पेपर में पूछ ली जाती है, जैसे कि मतलब ये कौन सी बातें हैं, ये छोटी मगर मोटी बातें, बात आप समझ रहे हो। तो ये उस केस में है, आपने बहुत बहुत बार आपने वो न्यूज़ सुनी होगी कि एलिगेशन लग रहे हैं कि आप बटन कहीं पे भी दबाओ वोट बीजेपी को जाएगी। थोड़े दिन पहले इस टाइप के एलिगेशंस अलग अलग पॉलिटिकल पार्टीज ने बीजेपी को लगाई थी, तो उसके चलते हुए इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने ये वाला सिस्टम स्टार्ट करा था।
ठीक है, ठीक है, ये टर्म्स याद रखो। आगे चलते हैं। देखो कल एक मीटिंग को एड्रेस करते हुए एस जयशंकर जी ने बोला, पर्टिकुलरली बांग्लादेश को टारगेट करते हुए, मतलब बांग्लादेश को ऐसा सच टारगेट नहीं करा था, बोला था रीजनल मेंबर्स। तो उसमें उन्होंने बोला कि आप लोग दूसरे कंट्री से इन्वेस्टमेंट ले रहे हो ऐसे ऐसे प्रोजेक्ट्स के ऊपर जिसकी कोई वैल्यू ही नहीं है, ऐसे ऐसे एयरपोर्ट बना रहे हो, ऐसे ऐसे पोर्ट बना रहे हो जहां पे कभी कोई शिप नहीं आती है, जहां पे आ, मतलब बेसिकली एरोप्लेन्स लैंड नहीं करती है। मतलब एक एयरपोर्ट बना दिया आपने, बहुत ज़्यादा पैसा लगा दिया, वो भी कर्ज लेके, चाइना जैसे कंट्री से, चाइना जैसे कंट्री से कर्ज लेके पैसा लगा दिया। तो आप ये भी तो सोचो, क्या वो सच में सस्टेनेबल है, क्या वो प्रैक्टिकल है? जब उस एरिया में ऑलरेडी दो आ, क्या नाम है एयरपोर्ट बने हुए हैं, तो क्या तीसरा एयरपोर्ट बनने की जरूरत थी? क्या क्या उसकी कॉस्टिंग निकाल पाओगे कभी आप? मेरी बात आप समझ रहे हो? मेरी क्या मेरी बात समझ रहे हो? तो जब जयशंकर जी ने ये बात बोली तो वहां से अपोजिट आया, ठीक है, जो एक्सटर्नल अफेयर्स मिनिस्टर थे अब्दुल मोमेन बांग्लादेश के, क्या उन्होंने बोला, क्या जैसी फाइनेंशियल मदद चाइना कर सकता है क्या वैसा क्वाड मेंबर करता है? पहली बात तो आपको क्वाड मेंबर पता होना चाहिए कि what exactly are Quad members. दूसरा मतलब भाई क्वेश्चन उनका भी लाजमी है कि हमें तो चाइना पैसा दे रहा है, क्या आप हमें दे सकते हो? वो नहीं उस चीज को समझता है कि चाइना अल्टीमेटली आपको डेप्ट ट्रैप कर रहा है, थोड़े टाइम बाद आप अपनी प्रॉपर्टीज तक चाइना को बेचोगे, because China का यही फंडा रहा है, ठीक है। उसके अलावा मैं आपको क्वाड मेंबर्स पूछना चाहूंगा बच्चे, क्वाड मेंबर्स बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वाड क्वाड्रिलेटरल से आया क्वाड, चार कंट्री मिला के क्वाड बनाते हैं, जिसमें यूएसए, जापान, ऑस्ट्रेलिया और इंडिया है। अगर आप मैप पे प्लॉट करने की कोशिश करोगे तो क्वाड बनाते हैं, क्वाड्रिलेटरल बनाते हैं, इसलिए इनका नाम क्वाड है। आपके लिए मैं होमवर्क दे रहा हूं, मुझे आप बताना कि क्वाड एक्सरसाइज एक हुई है अभी रिसेंटली, एक एक्सरसाइज जो कि पहले ट्राई कंट्री एक्सरसाइज थी, अब वो क्वाड एक्सरसाइज बन गई है। आपको कमेंट सेक्शन में नाम बताना है कि उस मिलिट्री एक्सरसाइज का नाम क्या है जिसका नाम है बच्चे क्वाड, मतलब जिसको क्वाड एक्सरसाइज ने मिलकर परफॉर्म करा है, ठीक है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया ने मैक्सिमम जो लिमिट थी स्टार कैंपेनर्स पे वो अब बढ़ा दी है वापस से। देखो स्टार कैंपेनर्स क्या होते हैं, कुछ ही बंदे होते हैं हर पॉलिटिकल पार्टी के, आप जाके देखोगे जो किसी स्टेट में प्रचार कर रहे होते हैं बहुत बड़े लेवल पे, उनका खर्चा तक मतलब वो होता है कि इसका कितना खर्चा लग रहा है, पूरा रिकॉर्ड रखा जाता है। इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया उसकी हर एक चीज पे नजर रखता है। तो बच्चे आपको ये तो उनको बोलते हैं बच्चे स्टार कैंपेनर्स। तो इसमें प्रॉपर लिमिट होती है कि भाई साहब स्टार कैंपेनर्स पे इतना खर्चा करा जा सकता है। तो पहले ये जो स्टार कैंपेनर्स है इनकी जो आ, मतलब नंबर है चालीस होते हैं नॉर्मली, उसको तीस कर दिया था because of कोविड रेस्ट्रिक्शन, लेकिन अब वापस उसको बढ़ा दिया है। तो मेरा तो बस इससे पूरा आपको समझाना मतलब था कि इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया इस चीज पे भी नजर रखता है कि कितने स्टार कैंपेनर्स हैं और उसकी नंबर ऊपर नीचे करता रहता है। एफ्सपा का न्यूज में आया दोबारा से आज की एफ्सपा को अलग अलग बंदे यूज कर रहे हैं अलग अलग तरीकों से। AFSPA being use to target citizen, ठीक है, ये कांग्रेस ने बोला है मणिपुर इलेक्शन जब तक नहीं हो जाएगा तब तक यही चलता रहेगा एफ्सपा। एफ्सपा के बारे में मैं ऑलरेडी दो तीन स्लाइड कवर करा चुका हूं परसों वाली क्लास में, तो वहां से रेफर कर सकते हैं, या फिर मैंने उसको यहां भी डाल दिया कि व्हाट इज एग्जैक्टली एफ्सपा, कौन सी कौन सी स्टेट में एफ्सपा लग रहा है। जम्मू कश्मीर में एफ्सपा नहीं है, वहां पे अलग से है बच्चे, ठीक है। विंटर ओलंपिक्स का मेरे हिसाब से तो आप लोगों ने नाम जरूर सुना होगा। ओए देखो देखो सुनो तो सही, जो ओपिनियन वाले बच्चे, जो बच्चे आंसर दे रहे हैं ओपिनियन वाले, वो बच्चे बाद में बाद में लिखना, अभी आप थोड़ा सा पढ़ लो प्लीज, अपने ओपिनियन आप कमेंट सेक्शन में लिख देना प्लीज। प्रखर अग्रवाल कह रहे हैं बारह बारह घंटे की मैराथन NDA निकाल देगी। हाँ बच्चे, है ना, बारह घंटे पढ़ के NDA निकल जाएगा। वो बच्चा पागल है जो दसवीं ग्यारहवीं क्लास से पढ़ाई करना शुरू करता है और आप आते हो लास्ट के बारह घंटे पढ़ते हो, जादू की छड़ी घुमाते हो और बोलते हो मेरा NDA क्लियर हो जा, ओम ब्रूम ब्राम शाह शाह बूम, है ना। बच्चे शांति रहो, पढ़ाई करो, जितना टाइम आपके पास बचा है प्लीज पढ़ाई करो और इस टाइप की बातें ना करो। विंटर ओलंपिक्स 2022 के बच्चे बीजिंग में हुए थे, पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। सुनो ध्यान से, सुनो ध्यान से। आप आ, इंडिया बच्चे बीजिंग ओलंपिक्स से पार्टिसिपेट नहीं करता है, लेकिन फिर भी जब 2022 में हुए हैं और 2022 में आपका पेपर है, कोई भी पेपर है, चाहे आप नॉट ओनली NDA और CDS, चाहे किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, तो पेपर में प्रश्न पूछ लेगा कि भाई साहब 2022 के विंटर ओलंपिक्स कहाँ हुए थे। इसके अलावा अगर एग्जामिनर स्मार्ट होगा तो ये भी पूछ लेगा कि अगले विंटर ओलंपिक्स कहाँ होने हैं, बिकॉज आपने ये देखो क्लोजिंग सेरेमनी में जो फ्लैग है उसको अल्टीमेटली पास कर दिए कर दिया गया है मिलान एंड कोर्टिना, ये इटली को, यानी अगले 2026 के विंटर ओलंपिक्स बच्चे हो रहे हैं इटली में, ये आपको पता होना चाहिए। इसी के साथ साथ एटलीस्ट इतना तो आपको पता ही होना चाहिए कि विंटर ओलंपिक्स में मतलब किस कंट्री ने सबसे ज्यादा मेडल जीते हैं, तो बच्चे वो जीते हैं नॉर्वे ने, और जो होस्ट था चाइना वो रहा है थर्ड रैंक पे। तो एटलीस्ट इस टेबल की ये दो पॉइंट्स तो आपको याद होने ही होने चाहिए, और पहले वाले बंदे के total medal and gold medal भी याद होने चाहिए। इतना एटलीस्ट कर लो, अगर एग्जामिनर फंसाने पे आ गया तो इस टाइप के क्वेश्चन पूछ सकता है। ठीक है बाबू, जो, जो इंडिया होस्ट बना है आईओसी कमेटी का, उस वो भी बच्चे करंट अफेयर की न्यूज में है। शांति रखो बच्चे। 20 फरवरी को अरुणाचल प्रदेश ने सेलिब्रेट करा अपना 36 ईयर ऑफ स्टेटहुड डे। अब बच्चा बोलेगा सर यहाँ पे 36 लिखा हुआ है, यहाँ पे 50 लिखा हुआ है, मेरे को तो बात समझ में नहीं आई, 36 था या फिर 50 था। Please try to understand, Arunachal Pradesh 1972 में एक यूनियन टेरिटरी बना और अल्टीमेटली 1987 में अरुणाचल प्रदेश असम से निकल के एक स्टेट बनाया गया। अगर आप मैप पे देखोगे अरुणाचल प्रदेश को तो समझ में आ जाएगा कि अपने लिए बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट अरुणाचल प्रदेश, because China के साथ बॉर्डर शेयर करता है पूरा का पूरा। और एक बात आप समझ लो, जैसे कि लद्दाख वाला जो रीजन है जो कि इंडिया और चाइना के बीच में थोड़ा सा अनबन का रीजन बना हुआ है, उतने उसी ही लेवल पे बच्चे अरुणाचल प्रदेश भी बना हुआ है। You will be shocked to know this कि चाइना अरुणाचल प्रदेश को लगभग कंप्लीट अरुणाचल प्रदेश को अपने मैप में दिखाता है और इंडिया भी अरुणाचल प्रदेश को अपने मैप में दिखाता है। तो अब समझो इस चीज़ को कि कितनी बड़ी चीज़ है। और कभी ना कभी तो अरुणाचल प्रदेश के ऊपर भी छोटी मोटी जो लड़ाई जो पहले होती रही, जैसे गलवान वैली में क्लैश हुआ था, वैसे होने को देखने को बहुत जल्दी मिलेगी। आप देख लेना इस चीज़ को। चलो ठीक है, जो भी है। तो यहाँ पर अरुणाचल प्रदेश की बात हो रही है तो हम अरुणाचल प्रदेश के बारे में कुछ बातें जान लेते हैं। जैसे कि मैंने बताया कि 1987 में स्टेट बना है, 1972 में यूनियन टेरिटरी बना था, ये आपको पता होना चाहिए। स्टेट एनिमल आपको पता होना चाहिए, स्टेट बर्ड हॉर्नबिल है, स्टेट एनिमल मिथुन है जिसको गायल के नाम से भी जानते हैं। दिहांग दिबांग जो बायोस्फीयर रिजर्व है वो बच्चे यहाँ पे लोकेटेड है। कुछ फेमस ट्राइबल, because जो मैक्सिमम जो लोग अरुणाचल प्रदेश में रहते हैं they are tribal people जो प्रैक्टिस करते हैं स्लैश एंड बर्न फार्मिंग, जो जिसको शिफ्टिंग कल्टीवेशन के नाम से भी जानते हैं। तो बच्चे जो ये पेपर में प्रश्न आ सकता है मैच द कॉलम में कि कौन कौन से, या फिर ऐसे आ सकता है कि which of the following tribes are not present in Arunachal Pradesh, which of the following are present. तो पता होना चाहिए मोनपास, नईशिज, आपितनिस, आपातानिस, नोक्टेस एंड शेरदुकपेंस, शेरदुकपेंस, ठीक है। These are the famous tribal group जो कि अरुणाचल प्रदेश में रहते हैं बच्चे। हाँ जी, I hope कि आपको ये चीज़ क्लियर है। जितने भी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे मैंने कवर करा दिए हैं अरुणाचल प्रदेश के। सुधा रघुनाथन जो इनको बच्चे मेंबर बनाया गया सीएबीसी का। CABC stand for Central Advisory Board on on Culture. अपने कल्चर में डेवलपमेंट के लिए, किसी भी टाइप के डेवलपमेंट के लिए ये बॉडी बनाई गई है Central Advisory Board on Culture. उसमें सुधा रघुनाथन को मेंबर बनाया गया है। पेपर का क्वेश्चन सिर्फ इतना ही आएगा, which of the following has become the member of CABC, जिसमें आपको ये इनका नाम जो है टिक कर देना है बच्चे।
ठीक है। सबरीमाला केस, सबरीमाला केस जब भी आपके दिमाग में आएगा, सबरीमाला जो मंदिर है बहुत ज़्यादा न्यूज़ में रहा है, ठीक है। पिछले कुछ टाइम में मेरी आपसे होमवर्क की डिमांड ये है कि आप मुझे बताओगे कि सबरीमाला कौन सी रिवर पे लोकेटेड है और कौन से भगवान सबरीमाला में मिलते हैं, कौन से डाइटी सबरीमाला में मिलते हैं। क्या आप मुझे बताओगे? जल्दी बताओ, आपको बताना है ये डाइटी कौन से डाइटी सबरीमाला में मिलते हैं बच्चे, ये आपको बताना पड़ेगा आपको मुझे होमवर्क में। और कौन सी रिवर पे सबरीमाला लोकेटेड है। जो इशू था सबरीमाला का वो मैं एक बार बता देता हूँ बच्चे। इशू ये था कि इसमें जो मेंस्ट्रुएटिंग वुमेन्स थी, यानी 10 से 50 साल के बीच की जो महिलाएं थी, उनको अलाउ नहीं था इस मंदिर में जाना। तो इसके ऊपर काफ़ी टाइम से केस चल रहे थे और अल्टीमेटली हाई कोर्ट ने बोल दिया था सबरीमाला इशू के ऊपर कि बच्चे ऐसा नहीं है कि महिलाएं क्यों नहीं जा पाएगी, महिला महिलाएं भी जा पाएगी। और अल्टीमेटली आज महिलाओं की एंट्री इसमें वैलिड हो चुकी है, ठीक है जी। MH sixty R, hi mummy, बस आपको इतना ही पता होना चाहिए कि M H sixty R multi role helicopters है जो हम कौन सी कंट्री से इंपोर्ट करते हैं, बस आपको इतना ही पता होना चाहिए, बस इतना ही पता होना चाहिए। ये बच्चे हम इंपोर्ट करते हैं यूएसए से, अपनी नेवी में ये डिप्लॉय करे जाएंगे। नहीं नहीं, आपको मैं चॉकलेट नहीं दिला रहा हूँ बच्चे प्रेसिडेंट से, चॉकलेट खाना आपकी सेहत के लिए हानिकारक हो जाएगा। बस मैं आपको बता रहा हूँ मुगल गार्डन्स लगे हुए हैं, चाहे तो आप देख के आ सकते हैं। मुगल गार्डन्स कहाँ पे लगते हैं, ये हर साल बच्चे इसी टाइम पे वैलेंटाइन डे के आसपास, मतलब मुझे एग्जैक्टली याद नहीं, शायद चौदह से स्टार्ट होता हो, ठीक है, शायद चौदह से ही स्टार्ट होता हो बच्चे, ठीक है। तो ये लगते हैं प्रेसिडेंट हाउस में। I have been there, it is amazing experience, you must go there, you must go there. अगर आप दिल्ली में रहते हो, मौका मिले तो ज़रूर लाइफ में एक बार जाना। अभी रिसेंटली एक स्टॉर्म, एक तूफान ने हिट करा हुआ है यूरोप के बहुत सारे कंट्रीज़ को, तो आपको कुछ नहीं, मतलब पहली बात तो चौदह बंदों की इसमें डेथ हो गई है। मुझे इसमें ये नहीं जानना किस कंट्री से कितने बंदों की डेथ हुई है, लेकिन Britain, Ireland, Netherland, Belgium, Germany, Poland, इन सब में बहुत बुरी तरीके से इस तूफान ने हिट करा है, मतलब वहाँ की सिचुएशन क्रिटिकल बना दी है। बस इस, इस, इस तूफान का नाम पता हो यूनिस, उतना ही बहुत है, उससे ज़्यादा आपको, आपको जानने की ज़रूरत नहीं है इंडिया में बैठे हुए, राइट। तशरीफ हिल जाती है भाई साहब, सच बता रहा हूँ, तशरीफ हिल जाती है। लगातार जो मैं इतनी स्पीड में बोलता हूँ, इतनी एनर्जी से, एनर्जी से बोलता हूँ, मेरी एकदम तशरीफ हिल जाती है, ठीक है। तो ठीक है, मैं उम्मीद कर रहा हूँ कि मैं जो एफर्ट्स कर रहा हूँ आपकी ज़िंदगी में कुछ चेंज ला रहे हैं, आपको बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो रहा है उन सब चीज़ों से। आपको बच्चे इतना अगर हो रहा है तभी मेरे इस एफर्ट्स के फ़ायदे हैं। प्लस में आप एक काम ज़रूर कीजिए बच्चे, आप ज़रूर से प्लीज़ लाइक और शेयर करते रहिए, बिकॉज बिना उसके मेरे इन एफर्ट्स की कोई वैल्यू नहीं है, राइट। सर पॉलिटी की प्लेलिस्ट बना देंगे, माइक टांगो, ओके। इस क्लास के लिए बहुत मेहनत लगती है, यू वोंट बिलीव। साढ़े छः बजे से मैं कंटेंट बनाने लगता हूँ, जब जाके साढ़े आठ बजे मैं क्लास ले पाता हूँ। सवा नौ सवा नौ तक अपनी क्लास ख़त्म होती है। तो रोज़ के अप्रोक्सीमेटली तीन घंटे मैं इस क्लास को दे रहा हूँ, जो कि एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट होती है आप लोगों के लिए। बस मैं चाहता हूँ कि आप प्रॉपर तरीके से इसको लाइक और शेयर करते रहें, ठीक है जी। बच्चे, Mumbai to host IOC session in 2023। IOC stand for International Olympic Committee. होता क्या है, हर साल एक सेशन होता है जिसमें अलग अलग कंट्री के रिप्रेजेंटेटिव आते हैं, मिलते हैं और ओलंपिक्स में जो भी डिस्कशन करते हैं। इस टाइप के स्टेप्स, इस टाइप की अगर हमें होस्ट करने को मीटिंग मिल रही है तो बच्चे आने वाले टाइम में, आने वाले टाइम में बिल्कुल हो सकता है कि हमें ओलंपिक ही होस्ट करने को मिल जाए, कि हम पे ओलंपिक हम, हमें मिल जाए ओलंपिक ही होस्ट करने को, ठीक है जी। तो अब इससे पहले 1983 में हमने आईओसी कमेटी को होस्ट करा था, अब और अब जाके 2023 में यानी अप्रोक्सीमेटली चार डिकेड्स यानी चार चालीस साल बाद जाके हमें दोबारा ये मौका मिल रहा है। तो आपको बस इतना ही पता होना चाहिए कि इंडिया इंटरनेशनल ओलंपिक कमेटी को होस्ट कब करने वाला है और कहाँ पे करना करने वाला है, बस इतनी सी बात है, इतना ही आपको पता होना चाहिए, इससे ज़्यादा जानने की ज़रूरत नहीं है। Nita Ambani was also member of the Indian delegation जो रिप्रेजेंट कर रही थी इंडिया को, ठीक है। इसके अलावा स्पोर्ट्स मिनिस्टर वगैरह ये सब लोग भी हुआ करते थे। बहुत ज़्यादा चीज़ें आज हमने पढ़ ली है, आपको रियलाइज़ नहीं होता है मैं आधे घंटे में कितने ज़्यादा क्वेश्चंस आपको करा देता हूँ। धीरे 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 over a period of time ये सब आपको रटने लग जाएगा बच्चे। अभी अभी तो आप ऐसे ही कर रहे हो, थोड़े टाइम बाद ये आपको रटने लग जाएगा। आपको जो बच्चा बार बार पूछ रहा है, मैं आपको बता दूं, कोई करंट अफेयर का नोट्स आपको बनाने की जरूरत नहीं है। That would be a time waste for you. कुछ नहीं कीजिए आप, current affair with Sumit sir, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में भी अवेलेबल है, वहां पे आप जाइए, और या फिर आप टेलीग्राम पे सर्च कर लीजिए current affair with Sumit sir और उसको ज्वाइन कर लीजिए, वहां पे आपको पीडीएफ मिल जाएगी। जैसे मैं आज की पीडीएफ भी अभी डालने वाला हूं, बस इसको टाइम मिले तो दिन में एक बार गो थ्रू कर लो, इससे ज़्यादा मेरे अकॉर्डिंग करने की नीड नहीं है। फिर भी आप करना चाहे तो देखो जी आपकी मर्जी है, जहाँ से आपका दिल करे वहाँ से आप पढ़ सकते हो, लेकिन मुझे लगता है कि इतना करने से भी आपके करंट अफेयर एकदम ओपी हो जाएंगे जब इस चीज़ को आप लगातार करोगे इतने लंबे टाइम तक।
ये मैंने बच्चे डाल दी है, 2100 से ज़्यादा बच्चे हमसे यहाँ पे जुड़ चुके हैं। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग भी इससे जल्दी ही जुड़ेंगे और अपना यहाँ पे अपनी फाइल्स वगैरह देखेंगे। और ठीक है, इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रखा है मैंने अगले सेशन का, आप प्लीज़ जाके उस लिंक पे क्लिक कर दीजिए, ठीक है, और उसको लाइक शेयर ठोक दीजिए। बस इतनी ही आपसे दुआ है। और इसी के साथ आज का करंट अफेयर का सेशन ख़त्म होता है। बस ठीक है जी, आज के लिए बच्चे इतना ही। जो भी आपको लगता है आप कमेंट सेक्शन में ओवरऑल एक रिव्यू मेरे लिए भेज सकते हैं, मुझे अच्छा लगेगा कि सर मतलब मैं जो कर रहा हूँ मुझे लगेगा कि वर्थ इट है। कैप्टन देव सब कुछ लग जाएगा, ठीक है, ठीक है जी। चलो जी, आज की क्लास ये छोटी रखनी होती है, इसलिए मैं ज़्यादा आपके कमेंट सेक्शन पढ़ नहीं पाता हूँ, बिकॉज मुझे ये क्लास छोटी रखनी होती है, ठीक है। Thank you so much for your love and support. Bye bye, take care, जय हिंद, जय भारत।